तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस तरह के वीडियोस को ज़रूर फॉलो करिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपके साथ। जो हेडलाइन है उसको ध्यान से देखें और यह है तमिलनाडु हूच ट्रेजेडी। तो सबसे पहले तो हूच के बारे में आप बताइए, कमेंट करिए जो लोग भी जानते हो ये हूच क्या होता है। हूच का मतलब होता है लोकली मेड लिकर, यानी स्थानीय स्तर पर बनाई गई शराब। स्थानीय स्तर पर जो बनाई गई शराब है उसे हूच बोलते हैं और इसको देसी शराब भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? देसी शराब, राइट। तो हूच की मीनिंग नोट कर रहे हैं ना आप लोग। हूच क्या है? देसी शराब। टॉल, टॉल का मतलब मतलब मरने वालों की संख्या। टॉल का मीनिंग मरने वालों की संख्या। एक शब्द आपका यहाँ पे आया हूच, यानी देसी शराब से जुड़ी। ट्रेजेडी का मतलब दुखद घटना। उसमें जो टॉल है, टॉल का मतलब मरने वालों की संख्या। माउंट्स यानी कि वो इंक्रीज होके 239, माउंट 239 यानी बढ़कर, माउंट के साथ 2 को ध्यान रखेंगे फिर आप नंबर डाल सकते हैं। माउंट 239 बढ़कर कितना हो गया है? 39। मैनी यानी कई लोग ऐसे हैं जो इन सीरियस कंडीशन यानी बहुत ही गंभीर स्थिति में है। ये देसी शराब जो है इतना नुकसान कर गई लोगों को कि कई लोग गंभीर स्थिति में हैं और 39 लोगों की तो डेथ हो चुकी है। ऑफ द 120 पर्सन्स एडमिटेड, 120 लोगों को यहाँ भर्ती कराया गया है। 120 लोगों को एडमिटेड टू, एडमिट के साथ टू को नोटिस करेंगे, टू गवर्नमेंट हॉस्पिटल यानी सरकारी अस्पतालों में एडमिट कराया गया है इनको। एज मैनी एज 82 आर करंटली, और एज मैनी एज का मतलब होता है यहाँ पे 82 के जो संख्या है एग्जैक्टली 82, यानी ये एग्जैक्टली का सेंस क्रिएट करता है। जब भी एज मैनी एज आता है वो होता है एग्जैक्टली 82 लोग करंटली माने अभी हाल ही में, अभी हाल में, हाल फिलहाल में under going treatment. Under going treatment को एक कॉलोकेशन के तौर पे लिखें, यानी अंडर गोइंग ट्रीटमेंट का मतलब होता है कि इनका उपचार चल रहा है। आपस में दोनों शब्द जोड़िएगा, अंडर गोइंग ट्रीटमेंट यानी इनका इलाज चल रहा है, इनका इलाज चल रहा है।
J I P M E R critical, Stalin constitute, और स्टालिन ने जो गठित किया है वन मैन कमीशन, एक व्यक्ति का आयोग, वन मैन कमीशन बनाया टू कंडक्ट इंक्वायरी। कंडक्ट और इंक्वायरी को मिला के एक साथ पढ़ेंगे जांच करने के लिए। इंक्वायरी जब नाउन के तौर पे ये आया हुआ है तो इनटू को भी ध्यान रखेंगे। इंक्वायरी इनटू द डेथ यानी जो मौतों की संख्या है उसमें जांच के लिए एक व्यक्ति का कमीशन भी स्टालिन ने बना दिया है। Crime branch CID begins probe, और क्राइम ब्रांच जो सीआईडी की है वो बिगिन माने शुरू कर दी है। प्रोब का मतलब होता है जांच, इन्वेस्टिगेशन। प्रोब को चाहें तो आप इन्वेस्टिगेशन से जोड़ के लिख सकते हैं, इन्वेस्टिगेशन। तो कृपा करके सारे वर्ड्स यहाँ नोट कर लीजिए। अब जो इनसाइड स्टोरी है उसको जब पढ़ेंगे तो और सारे शब्द आपको मिलते जाएंगे, नोट करते जाइएगा। द डेथ टॉल यानी मृतकों की संख्या, द डेथ टॉल यानी मरने वालों की संख्या। In one of the worst ever, worst ever hooch tragedies, जो अब तक की हूच ट्रेजिडीज हुई यानी शराब से जो दुखद मौतें हुई उनमें अब तक की सबसे खराब शराब ट्रेजिडीज में से एक, reported in Tamil Nadu climbed to, और तमिलनाडु से ये रिपोर्ट हुई है। क्लाइम्ड को यहाँ पे किससे शब्द से जोड़ा था? माउंटेड टू। क्लाइम्ड को किससे जोड़ देना बच्चे? Mounted, M O U N T, mounted to या क्लाइम्ड टू। माउंट या क्लाइम्ब टू का मतलब होता है बढ़कर उनतालीस तक पहुंच जाना, बढ़कर उनतालीस तक पहुंचना। तो यहाँ पे चाहे माउंट टू पढ़िए आप, चाहे माउंट टू को लिखिए या क्लाइंब टू, और फिर जब आप संख्या डालोगे तो इसको कैसे पढ़ते हैं, जैसे उनतालीस लिख दें यहाँ पे तो बढ़कर उनतालीस हो गया, चाहे वो माउंट टू से पढ़ें और चाहे क्लाइंब टू से पढ़ें। और हूच आपका वर्ड नोट कर ही लिया था आपने। On Thursday with five more persons losing, और पांच और लोग lose their lives, lose lives यानी यहाँ पे भी जीवन खो देने के लिए लूज लाइव्स। अब देयर तो इसलिए जुड़ा उन्होंने अपना अपना जीवन खोया है, तो एल आई वी ई एस लिखेंगे आप। लूज देयर लाइव्स, उन्होंने अपना जीवन खो दिया है। At Karunapuram in Kallakurichi district, Kallakurichi district को ये तमिलनाडु का, वहां पे ये घटना घटित हुई। While 34 victims had died, चौंतालीस, थर्टी फोर ऐसे विक्टिम्स हैं, थर्टी फोर चौंतीस हैड डाइड जिनकी मौत हो गई बाय लेट वेंसडे, देर बुधवार तक। लेट वेंसडे माने बुधवार को देर तक ऐसा जानकारी आया कि 34 लोगों की जान चली। द रिमेनिंग का मतलब बचे हुए, डाइड ऑन थर्सडे, जो बचे हुए लोग थे उनतालीस में वो थर्सडे को जिनकी जान चली गई। द विक्टिम्स इंक्लूडेड 4 विमेन, और ये जो पीड़ित लोग हैं इसमें 4 महिलाएं भी हैं।
महिलाएं भी जो है देसी शराब पीती हैं। तमिलनाडु जैसे दक्षिणी राज्यों में चार महिलाएं, वन ट्रांस पर्सन, और एक ट्रांस पर्सन भी है जिसे ट्रांसजेंडर भी बोल सकते हैं, जो ना मेल ना फीमेल है ना, मेल और फीमेल के बीच का। इन वन हाउस, एक घर में थ्री टीनेज सिबलिंग्स वर ऑर्फन, तीन जो टीनेज हैं किशोर अवस्था के जो सिबलिंग्स यानी भाई बहन, सिबलिंग्स कैसे नोट करना, भाई बहन, वर ऑर्फन्ड, ये अनाथ हो गए। वर ऑर्फन्ड को क्या पढ़ोगे, अनाथ हो गए। बाय द ट्रेजेडी, इस दुखद घटना से। The toll is likely to go up, और इस टॉल के यानी जो मरने वालों की संख्या है, इज लाइकली मतलब संभावना है, to go up, go up का मतलब इंक्रीज पढ़ेंगे आप, गो अप को कैसे पढ़ोगे, गो अप बराबर इंक्रीज, इसके बढ़ने की संभावना है, माउंट होने की संभावना या क्लाइंब होने की संभावना। Many victims undergoing treatment, और जो कई इस दुखद घटना के शिकार लोग हैं, पीड़ित लोग हैं, अंडर गोइंग ट्रीटमेंट, इनका इलाज चल रहा है, इनका इलाज चल रहा है, under going in serious condition, गंभीर अवस्था में। भाई देखिए सारे वर्ड्स को मैं बताते जा रहा हूं, आप नोट करते जाएंगे, और ये सिलसिला अगर आप रेगुलर करेंगे, ये एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, सैकड़ों स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने दूर रहकर भी हमारे प्लेटफॉर्म के newspaper वीडियोज को फॉलो किया है। दो चार वीडियो जब वो फॉलो कर रहे थे तो उनका अनुभव ये था कि मज़ा नहीं आ रहा था, मन नहीं लग रहा था, लेकिन जब वो कंसिस्टेंटली एक के बाद एक वीडियो फॉलो करते गए तो preventive officer, excise inspector, section officer जैसे उच्च पदों पे जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से मिलता है, वो पदों पे इंस्पेक्टर ऑफ एग्जामिनर इवन ऐसे पदों पर वो लोग सेलेक्ट हुए हैं। यही वीडियोज फॉलो करके, यही शब्दों को फॉलो कर करके जो आपके सामने कहीं गो अप पढ़ रहे हैं वो, तो कहीं वर ऑर्फंड का मीनिंग निकाल रहे हैं वो, कहीं टीनेज सिबलिंग का मतलब समझने का प्रयास कर रहे हैं वो, क्योंकि उनको पता चल गया कि जब तक ये सिलसिला नहीं लगातार फॉलो करेंगे, जब तक रीडिंग फॉलो नहीं करेंगे, तब तक भाषा की जो समझ है वो नहीं होगी। कुछ वर्ड मीनिंग रट सकते हैं, लेकिन भाषा की समझ के लिए रीडिंग प्रोसेस को फॉलो करना चाहिए। ये मेरी आप सबसे अपील है, जितने लोग भी हमें फॉलो करते हैं, रीडिंग प्रोसेस को फॉलो करिए। लैंग्वेज लर्निंग नेचुरली होना चाहिए, स्वाभाविक ढंग से पढ़ते पढ़ते आपके माइंड पर शब्द बैठ जाने चाहिए। ये कोई भी अगर एक साल ईमानदारी से करता है तो आराम से इसकी मजबूती आ जाती है। अब कोई जल्दी चाहे एक दो दिन में रिजल्ट लेना तो मुश्किल है, ऐसे लोगों का रिजल्ट तो कभी आया भी नहीं है, तो आपका कैसे आएगा अगर आप एक दो दिन में चाहते हैं तो। लेकिन सीरियस नोट से जाओगे तो आप मजा आएगा। ऑफ टोटल 120, यानी 120 लोग जो एडमिटेड थे, तो पूरा मिला के पढ़ोगे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, इन कला कलाकुर्ची कल्लाकुर्ची में जो 120 लोग एडमिटेड थे सलेम एंड और अन्य जगहों पे भी, उनमें से क्योंकि ऑफ लगा है तो उनमें से निकालना है 120 जो भर्ती थे लोग अस्पतालों में जगह जगह, As many as 82 are currently and उनमें से 82 का अभी इलाज चल रहा है। Of them 16 people in JIPMER are critical, और 16 उसमें से, ऑफ देम उनमें से भी 16 लोग अभी क्रिटिकल कंडीशन में हैं, अच्छी हालत नहीं है। ऑन थर्सडे यानी कि बृहस्पतिवार को bodies were seen piled up, ये देखें बॉडीज देखेंगे पाइल्ड अप, ढेर लगे थे। पाइल्ड अप का मतलब होता है ढेर लग जाना। अब यही सब सीखते रहना है। पाइल अप कैसे पढ़ना है बच्चों? ढेर लग जाना। अगर पाइल हो रहा है तो ढेर, और पाइल अप का मतलब ढेर लग जाना। ये फ्रेजल वर्ब कहलाती हैं, ढेर लग जाना। तो बॉडीज के ढेर लग गए, ऐसा देखा गया, ऐसा देखा गया। फ्रेजल वर्ब है ये सब, और ये सब आना चाहिए बच्चों को, जो लोग बच्चे इनको नहीं समझते। नेक्स्ट टू, और ये ढेर कहाँ लगा था? नेक्स्ट टू वन अनदर, एक दूसरे के पास ढेर लग गया था डेड बॉडी का। On the Gomukhi river bed, Gomukhi, Gomukhi जो रिवर बेड है नहीं नदी तट पर, रेडी टू बी क्रीमेटेड और बरीड। जिन डॉट डेड बॉडीज को या तो क्रीमेट करना था, दफनाना था, या बरीड भी कर सकते हैं। क्रीमेट में अंतिम संस्कार की बात करते हैं, बरीड अब इसके अलग-अलग विधाएँ हैं, कहीं जला के होता तो कहीं मिट्टी में दफना के होता। तो एनीवे जो है ये बॉडीज थी जिनको या तो क्रीमेट करना था, अंतिम संस्कार करना था, या दफनाना था। Even as relatives prepared for the last rite, और जो है भले ही, इवन एज का मतलब भले ही वहां पे ढेर लगा हुआ था डेड बॉडीज का एक दूसरे के पास में, भले ही जो रिश्तेदार थे प्रिपेयर्ड, वो तैयार थे फॉर द लास्ट राइट्स, अंतिम संस्कारों के लिए, लेकिन इतनी ज़्यादा संख्या थी डेड बॉडीज की कि उनको इंतजार करना पड़ा, वन बाई वन ही हो सकता था। तो ये यहाँ पे सीन है, ये है देसी शराब पीने का परिणाम। जो लोग कहते हैं अरे कुछ नहीं होता है, और खेतों में जाके, कछार में जाके स्प्रिट डाल के, जहरीले केमिकल्स डाल के जो शराब बनाते हैं, और फिर गरीब, चूंकि ये सब देसी शराब कोई अमीर आदमी नहीं पी सकता है, सिर्फ गरीब आदमी पीता है जिसकी इनकम जो है ज़्यादा नहीं है, तो पचास रुपये, साठ रुपये, सौ रुपये, दो सौ रुपये इस तरह की खरीद खरीद के देसी शराब पी के और अपनी जान कई बार दे दे। बिहार में घटना हो चुकी है, तमिलनाडु में हो चुकी है, कई राज्यों में ये घटनाएं हो चुकी हैं। ये वहाँ का मामला है शायद, क्या थोड़ा पीछे का है, कोई दिक्कत नहीं है, बस ये कि मुझे ENGLISH VOCAB देनी थी बाई चांस, ये सॉरी थोड़ा पीछे का पेपर है। आप पेपर से मत जाया करो, आपका मेन टारगेट है वर्ड्स को ड्राइव आउट करना, मीनिंग को ड्राइव आउट करना।
How dangerous is methanol poisoning, जरा मेथनॉल पॉइजनिंग को देखें आपका, ये उसी को लेके है मेथनॉल पॉइजनिंग, ये वही देसी शराब का जो मामला है उसी को लेके है। इसमें मेथनॉल मिलाया जाता है जो कि जहर की तरह काम करता है। उसी देसी शराब पर ये एक और लेख पूरा पढ़ाते हैं, देखें जरा। जिस्ट जो आपका है उसको पहले पढ़ लें आप, ध्यान से देखना। एटलीस्ट को क्या पढ़ोगे बच्चे, एटलीस्ट को क्या पढ़ोगे, कम से कम अड़तीस लोग हैं died after consuming spurious liquor. अब आंकड़े अलग अलग जगह से आ रहा है, लेकिन ये जो है कम से कम अड़तीस लोगों की यहाँ पे संख्या बता रहे हैं कि इनकी जान चली गई है। थर्टी नाइन उसमें दिया था। डेडलीनेस ऑफ स्प्यूरियस लिकर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड, जो घातक स्थिति है, स्प्यूरियस माने होता है नकली, फेक। ये एसएससी में पूछे जा चुके हैं कि फेक क्या होता है, बोगस क्या होता है, बोगस क्या होता है, इनजेन्यून क्या होता है, इनजेन्यून तो फर्ज, नकली, नकली जिसे बोल सकते हैं, स्प्यूरियस, फेक, बोगस, क्षमा करें बोगस लिखेंगे, बोगस। लिकर, लिकर का मतलब जान ही रहे, वाइन से जोड़ देंगे आप। लिकर की स्पेलिंग भी पूछी गई, लिकर की स्पेलिंग एसएससी पूछ चुका है, L I Q U O R, तो इसमें थोड़ा गड़बड़ करते हैं। Liquor arises from methanol, arise के साथ फ्रॉम प्रेपोजिशन भी एग्जाम का क्वेश्चन है। तो जो जानलेवा स्थिति बनी है इस नकली शराब से, वो निकल के जो स्थिति पैदा हुई वो किससे पैदा हुई, अराइज फ्रॉम माने पैदा होना, मैथनॉल से पैदा हुई। इसमें मैथनॉल मिलाया गया था। James Manor emir emeritus professor of Commonwealth studies at the University of London. Emeritus professor, emeritus word भी एसएससी पूछ चुका है। जेम्स मेनोर जो कि एमेरिटस का मतलब होता है जो सम्मान के रूप में पद पाते हैं किसी जगह का आफ्टर रिटायरमेंट। आफ्टर रिटायरमेंट कोई कोई यूनिवर्सिटी इनको सम्मान के रूप में टीचिंग का काम देती है, उनको एमेरिटस प्रोफेसर बोलते हैं। तो ये प्रोफेसर ऑफ कॉमनवेल्थ स्टडीज के हैं at the University of London में। रोट इन दिसंबर 2022, इन्होंने बाईस दिसंबर 2022 में लिखा था, इन एवरी हुज ट्रेजेडी, उनका कहना था कि प्रत्येक देसी शराब की जो दुखद घटना है in the history of India, Bharat के इतिहास में, and of the world since 1945, the poison has been methanol. इसमें जो जहर मिलाया जाता है उसका नाम मेथनॉल है। तो ये जीके के हिसाब से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि भाई ये जो देसी शराब है उसमें क्या मिलाया जाता है। कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा कि देसी शराब में सबसे जहरीला पॉइजनस सब्सटेंस पदार्थ का नाम क्या है।
कमेंट सेक्शन में डालिएगा मेथनॉल, ताकि और लोग भी जागरूक हो सकें कि भाई कौन सा ऐसा पदार्थ है जो जानलेवा साबित होता है। और क्या लिखा देखना, more than 0.1 millilitre of pure methanol per kilogram of the body weight, यानी प्रति किलोग्राम जो बॉडी वेट है उसमें 0.1 एम एल का कैन बी डेवस्टेटिंग, ये विनाशकारी हो सकता है। 0.1 एम एल, ध्यान रखना, 0.1 एम एल जो पर केजी जो बॉडी वेट है, अगर आपका बॉडी वेट मानो 70 केजी है तो प्रत्येक केजी में अगर 0.1 एम एल का भी मेथनॉल अगर आपकी बॉडी में इंटेक जाएगा तो बहुत घातक होने वाला है। Methanol poisoning can also cause cerebral oedema, ये ज्योग्राफिक, मेडिकल टर्म है, लेकिन कहीं ना कहीं गंभीर समस्या पैदा कर सकता है, हेमरेज हो सकता है एंड डेथ हो सकती है। तो ये जानलेवा और घातक है मेथनॉल पॉइजनिंग, मेथनॉल पॉइजनिंग। तो ये पूरा का पूरा लेख इन्होंने उसी को संबंध में डिवोट किया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसके कुछ वर्ड्स ज़रूर अपने साथ जोड़ लेंगे। यहाँ पे पूरी थोड़ी सी स्टोरी मैं आपको सुना रहा हूँ, उसी खबर को लेके है जो देसी शराब का था। मेरा टारगेट ये था कि इसको मैं इसलिए सेलेक्ट करूँगा, एक तो अवेयरनेस के लिए भी सही है कि आप लोगों को जानकारी हो, आ, गांव देहातों में जो देसी शराब पीते हैं उनकी तरफ ये चर्चा तो हो ही सकती है कि भैया इसमें एक जहरीला पदार्थ है जो आपको अंधा कर सकता है, जो आपको हेमरेज कर सकता है और आपका ब्रेन हेमरेज हो सकता है और डेथ हो सकती है इसमें। तो ये मेन उसके पीछे कारण क्या है। अब ये as of 9:30 P M on June 20, ये पिछली घटना है लेकिन मैं आपको ऐसे रिमाइंड करूँ, at least 30 people had died after consuming spurious liquor. Spurious माने नकली शराब, in the Kallakurichi district of Tamil Nadu, while as many as 82 others were receiving treatment in hospital. इतने लोग अस्पताल में उपचार करा रहे हैं। Immediately after news of the deaths broke, अब यहाँ पे सब देखना, तत्काल खबर, मौतों की खबर फैलने के बाद, ब्रोक माने फैल जाना, उसके बाद chief minister M K Stalin had the collector transferred, उन्होंने वहां के जिलाधिकारी को ट्रांसफर किया, the district superintendent of police suspended, और डिस्ट्रिक्ट सुपरिंटेंडेंट पुलिस को भी सस्पेंड किया। The state has also deployed 2000 police personnel, और सरकार ने, राज्य सरकार ने ऑल्सो डिप्लॉयड माने लगा दिए। डिप्लॉय का एक मुझे फ्रेजल वर्ब चाहिए जो मैंने पिछले वीडियो में डाला था, इसके ठीक 2 दिन पहले, 3 दिन पहले, दूसरा तीसरा वीडियो उसके पहले का होगा लाइव, उसमें जाइएगा जरा आप और बताइएगा कि डिप्लॉय के लिए कौन सा वर्ड वहाँ पे आया था। कहिए तो मैं याद दिला दूं जिसको याद ना हो, रोप इन। मैंने बहुत सारे बच्चों से क्वेश्चन पूछा था अपने उसमें पोस्ट में जाके, यूट्यूब चैनल की पोस्ट में कई लोगों ने एंजॉय लगा दिया, जो तुक्का लगा लगा दिया। इतनी कमी है इंग्लिश की बच्चों के बीच में, vocab की इतनी कम उनके पास समझ है कि इधर से उधर कर रहे हैं, लेकिन ईमानदारी से पढ़ने के लिए लगातार तैयार नहीं है। थोड़ा तो पढ़ते हैं बच्चे, थोड़ा पढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन कंसिस्टेंट जब तक बच्चे नहीं हैं तब तक दिक्कत है। और जो कंसिस्टेंट हैं वो सरकारी नौकरी में जा रहे हैं, बराबर जा रहे हैं, लगातार जा रहे हैं, हर साल सेलेक्ट हो रहा है। हमारे प्लेटफॉर्म से हर साल बच्चे सेलेक्ट हुए हैं जो कंसिस्टेंट थे, जिन्होंने एक एक साल तक रगड़ के अखबार पढ़ा है, ग्रामर को रिवाइज किया, vocab रिवाइज किया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व किया, नौकरी पाए हैं, उनको नहीं रोक पाता कोई। लेकिन वो तब होता है जब आप डिप्लॉय को, रोप इन को जुड़ जाएं, पुलिस, पर्सनल शब्द को जाने कि ये सिंगुलर प्लूरल में एक जैसा होता है, सिंगुलर प्लूरल एक जैसा होता है, इसमें अतिरिक्त एस नहीं लगा सकते हैं आप। अराउंड द डिस्ट्रिक्ट, पूरे डिस्ट्रिक्ट में। The tragedy echoes similar incident, ये जो दुखद घटना है वो याद दिलाती ऐसी ही एक घटना। इकोज अ सिमिलर इंसिडेंट को कैसे पढ़ोगे? इसी तरह की एक और घटना को एक साल पहले की याद दिलाती है। In the states Chengalpattu and Villupuram districts में ये घटना हुई थी, in which more than 20 people died after consuming spurious liquor, जहां 20 लोगों की मौत हुई थी इस जहरीली शराब से। Liquor sales in Tamil Nadu are controlled by the state. Tamil Nadu में जो शराब का मामला है उसको कंट्रोल कौन करता है? वहां की राज्य सरकार करती, थ्रू अराउंड 5000 आउटलेट्स। 5000 शराब की दुकानें हैं वहां पे, उनके माध्यम से ये शराब की बिक्री करवाते हैं। What is the alcohol in liquor? Liquor में अल्कोहल चीज क्या है? Liquor is differentiated by its alcohol content. जो शराब होती है इसका जो फर्क होता है वो इसके अल्कोहल कंटेंट से होता है। यानी कोई भी शराब आप लेते हैं उसमें अल्कोहल का कंटेंट कितना है। अल्कोहल की स्पेलिंग एसएससी में पूछी जा चुकी है, नहीं लिख पाते हैं लोग अल्कोहल नहीं। अभी झटके में किसी लिखा दो अल्कोहल की स्पेलिंग, कई बच्चे पाँच में दस में से पांच गलत कर लेते हैं। अभी लिकर की स्पेलिंग एसएससी में पूछी जा चुकी है। ये स्पेलिंग क्वेश्चंस हैं, ये स्पेलिंग क्वेश्चंस हैं जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं। कंटेंट, तो कितना लिकर में अल्कोहल है, फ्रॉम द 5% और so of the beer to the 12%, so और so of the wine to 40%, तो कभी 5% तो कभी 12% तो कभी 40% तक का लिकर होता है। और distilled spirits all by volume in the beverage consumed for recreational purposes. ये वो पदार्थ हैं जो रिक्रिएशनल पर्पज के लिए यानी मनोरंजन के उद्देश्य से कंज्यूम किए जाते हैं, उपभोग किए जाते हैं। The alcohol in question is almost always ethanol. तो जो अल्कोहल होता है वो एथेनॉल होता है। एथेनॉल इन दिस कॉन्टेक्स्ट, इस संबंध में ethanol is technically a psychoactive drug. ये साइकोएक्टिव ड्रग होता है एथेनॉल, जो आपके मनोविज्ञान को एक्टिव करता है इन लो डोजेज, अगर कम मात्रा में हो तो। Reduces the level of Neurotransmission in the body. और शरीर में जो न्यूरोट्रांसमिशन होता है, यानी शरीर के जो हर भाग में जो सक्रियता होती है वो आपके दिमाग की कोशिकाओं से होती है, उसको लो कर देता है, यानी आपका दिमाग आपके शरीर को कंट्रोल करना कम कर देता है। इन द बॉडी शरीर, leading to the इस टिपिकल इंटॉक्सिकेटिंग इफेक्ट, और इसकी वजह से इसके इंटॉक्सिकेटिंग इफेक्ट आते हैं। इंटॉक्सिकेटिंग नशे के असर, नशे के असर आते हैं इससे। कॉन्ट्रेरी टू, ये एसएससी में क्वेश्चन आ चुका है, कॉन्ट्रेरी के बाद कौन सा प्रेपोजिशन आता है? पॉपुलर बिलीफ यानी लोकप्रिय यानी जनप्रिय, वैसे ऐसे इसको पढ़ सकते हैं। बिलीफ का माने विश्वास होता है और पॉपुलर माने जनता के विश्वास के विपरीत, यानी जनता के विश्वास के विपरीत the World Health Organization has found, WHO ने पाया है no level of its consumption is safe, कि कोई भी लेवल ऑफ कंजम्पशन सेफ नहीं है शराब का, फॉर आवर हेल्थ, हमारे स्वास्थ्य के लिए जरा सी भी शराब अच्छी नहीं मानी गई है। चाहे जितने भी आप देखें गूगल पे, यूट्यूब पर पचहत्तर ठो वीडियो लोग बनाए हैं कि शराब भी कुछ हद तक बड़ी फायदेमंद होती है, तो ये होता है तो वो होता है, हार्ट सही रहता, जमाने की कहानी लिखते हैं। लेकिन डब्ल्यू एच ओ कहता है कि no level of its consumption, इसका कोई भी कंजम्पशन का स्तर हो, चाहे थोड़ा सा हो चाहे ज़्यादा हो, हेल्थ के लिए सुरक्षित नहीं माना गया है। Long term use leads to dependence, और लंबे समय तक अगर कोई शराब का प्रयोग करता है तो इससे डिपेंडेंस आती है, निर्भरता बढ़ती है। Heighten the risk of some cancers, cancer की समस्या होता हो सकती है, हार्ट डिजीज हो सकता है, and may eventually cause death, और इवेंचुअली माने अंततः, कॉज माने कारण बन सकता है डेथ का, मौत का कारण बन सकता है। एथेनॉल जिसका कि केमिकल फॉर्मूला जो आप जान रहे हैं C two H five O H, जिसको एथेनॉल के नाम से जानते हैं, इज वन कार्बन एटम, ये एक carbon atom bonded to three hydrogen atom, जो तीन हाइड्रोजन एटम से बॉन्डेड होता है, and one more carbon atom, और एक और carbon atom, the second carbon atom is also bonded to two hydrogen, और जो सेकंड कार्बन एटम होता है वो दो और हाइड्रोजन से जुड़ा होता है, एंड द हाइड्रोक्सिल ग्रुप बन जाता है, also known as the ion O H inside the body. शरीर के अंदर ethanol is metabolise in the liver, जो शरीर के अंदर एथेनॉल जाके मेटाबोलाइज होता है, जिसकी डाइजेशन होती है लीवर में जाके होता है, एंड द स्टमक पेट में बाय अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज, इन्हें एडीएच बोलते हैं एंजाइम, टू एसीटल्डिहाइड। देन ये मेडिकल टर्म है, आप गूगल सर्च कर सकते हैं। Then acetaldehyde is transformed into acetate, यानी एसीटल्डिहाइड आगे चल के रूप बदल लेता है, एसीटेट बनता है बाय एल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेज, ए एल डी एच बन जाता है, ए एल डी एच एंजाइम बन जाता है।
The adverse effect of alcohol consumption, जो एडवर्स माने होता है प्रतिकूल, इफेक्ट का मतलब असर, अल्कोहल माने शराब का, from the hangover to a cancer. शुरू में तो हैंगओवर लगेगा, मूड ऐसे रहेगा इधर उधर लटका हुआ, फिर कैंसर हो जाएगा। एंड ड्यू टू, और ये किससे होता है, ड्यू टू एसिटल्डिहाइड के कारण। तो ये टर्म भी आप नोट कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा घातक स्थिति बनती है। व्हाट इज स्प्यूरियस लिकर, ये स्प्यूरियस लिकर होती क्या है, जरा इसके बारे में जाना। Spurious liquor is characterized by the liquid mixture containing methanol. अब एथेनॉल मेथेनॉल यहाँ पे as well. The police were able to determine last year that the spurious liquor in both Chengalpattu and Villupuram में incidents arose from the same source, यानी मेथेनॉल से। And that arak sellers, arak seller जो होते हैं उन्होंने liquid seller had purchased methanol from factories, इन्होंने फैक्ट्री से मेथनॉल परचेज किया and sold it to victims, और विक्टिम्स को ये बेच दिया। Arak is distilled from the fermented sap of the palm tree, और इसका फर्मेंटेशन इत्यादि कुछ प्रोसेस होता है जिससे बनता है। Following the Kallakurichi incident, Mister Stalin constituted one man commission, इन्होंने वन मैन कमीशन भी बनाया इससे, headed by former high court जज B Gokul Das to inquire into इस घटना की पूरी ट्रेजेडी की जांच करने के लिए। इन मैनी ओल्डर केसेस, कई पुराने भी ऐसे मामले थे, spurious liquor has typically been a home made liquor, जो जहरीली शराब होती थी, फर्ज जो नकली शराब होती थी वो होममेड होता था, यानी देसी, which methanol was added to, जिसमें मेथेनॉल डाल दिया जाता था, to strengthen the intoxicating effect, नशीले असर को बढ़ाने के लिए, मजबूत करने के लिए, नशीले असर को मजबूत करने के लिए क्या डाल दिया जाता, मेथेनॉल। और लिखा है इसमें इन कॉलोक्वियल पार्लेंस इट्स किक, इसको किक बोलते हैं, and to increase its bulk volume, और इसका वॉल्यूम बढ़ा दिया जाता था। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड, जो फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रेगुलेशन 2018 है, stipulate the maximum permissible quantity of methanol in different liquors. और जो फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड है अल्कोहलिक बेवरेज रेगुलेशन 2018, ये निर्धारित करता है कि कितनी क्वांटिटी मेथेनॉल की होनी चाहिए। These values span wide range including absent in co-, coconut feni 50 gram per 100 litre of country liquor. देखो कोकोनट में तो बोल रहे हैं एब्सेंट होना चाहिए, मेथनॉल होना नहीं चाहिए। जो वो बनती है को-, नारियल ताड़ी जिसे बोलते हैं, कोकोनट फैनी को ताड़ी बोल सकते हैं, उसमें तो भैया मेथनॉल मिलना नहीं चाहिए। 50 ग्राम मेथनॉल मिलाया जा सकता है 100 लीटर जो देसी शराब, 100 लीटर में 50 ग्राम, तब तो चल जाएगा मेथनॉल। इससे ज़्यादा अगर बढ़ाएंगे नशे को थोड़ा तेज करने के लिए, ताकि सस्ते में देसी ग्रामीण लोग, गरीब लोग तेज़ी से नशे में चले जाएं, तो भाई मेथनॉल की मात्रा बढ़ाएंगे और वो बॉडी के लिए घातक है, ये बात तो बिल्कुल तय है। And 300 gram per 100 litre of post distilled spirit, और 300 ग्राम कब मिला सकते हैं? जब पोस्ट डिस्टिल्ड हो, यानी कि पॉट डिस्टिल्ड हो, यानी कि इसको और रिफाइन किया गया हो, उसकी और साफ सफाई फिल्टर किया गया हो, तो ऐसी स्प्रिट को भी आप 300 ग्राम मिला सकते हैं 100, अ, लीटर लिकर में। व्हाट इज मेथेनॉल? तो मेथेनॉल का सूत्र जो है यहाँ पे C H three O H. The methanol molecule consist of, ये मेथेनॉल भी अब हम साइंस तो नहीं पढ़ेंगे लेकिन इसके असर बता सकते हैं कि ये बहुत ही घातक है। ये कितना बॉन्ड कार्बन, कितना बॉन्ड हाइड्रोकार्बन, ये सब नहीं पढ़ने जा रहा हूँ मैं, ये तो साइंस का वि-, अ, केमिस्ट्री का विषय है। How does spurious liquor kill, कैसे जान जाती है, ये जरूर पढ़ना चाहता हूँ। Deadliness spurious liquor arises from the methanol, James Manor, ये मैंने पढ़ा ही था आपको, इनकी वजह से है। The human body contains in infinitesimal quantities of methanol 4.5 ppm in the breath of healthy individual. इतना मेथनॉल ऑलरेडी हेल्दी इंडिविजुअल के उसमें होता है, ब्रीथ में। ओ, पर टू था-, पर 2006 स्टडी ये आया था। As a result of eating some fruits, और वो फल खाने से होता है, यानी बॉडी में मेथनॉल होता है 4.5 ppm, है ना, वो जो हम फल इत्यादि खाते हैं उससे मेथनॉल ये बनता है, बॉडी में रहता है। But even for an adult, एक नौजवान के लिए more than 0.1 millilitre of pure methanol per kilogram of body weight can be devastating. लेकिन बताया गया कि बहुत डेवास्टेटिंग भी होता है। तो बहुत सारी चीज़ें लोग खाने का प्रयास करते हैं फिट रहने के लिए, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिट है। फ्रूट्स वगैरह भी बहुत नहीं खाने की ज़रूरत है, जो एक एक फ्रूट खाइए। अब कई लोगों को केला मिल जाता है भाई साहब, एक एक दर्जन खा जाते हैं, बस मिल जाए उनको एक <laughs> कसम से। अ, कभी कभार खा लिया करो, लेकिन ऐसे नहीं कि मिल गया तो साला एक दर्जन खत्म। अरे एक फ्रूट का एक पीस ले सकते हैं, एप्पल का कोई भी चीज़ है, पियर्स का एक ले लीजिए, लेकिन पूरा उड़ा दोगे तो ये भी मेथनॉल बना देगा बॉडी में, देर नहीं लगेगी। तो ये तो मैंने पढ़ ही लिया है। मैं एक आपको और शायद इसमें इंग्लिश का आता है, ये जो देखें, legacy, why Shankar's legacy, anything interesting here please. तो कुल मिला के आप देसी शराब है ना, वो जो बहुत गाना गाते हैं लोग, चिकनी चमेली पौआ चढ़ा के आ गई, तो ये पौआ चढ़ाओगे तो जान भी चली जाएगी।
तो दोस्त कुछ ठीक ठाक इस समय नहीं लग रहा है, उम्मीद है कि आप इतने पर संतुष्ट रहेंगे। तो आज के लिए यही, फिर मिलते हैं आपसे बहुत जल्द किसी नए सेशन में। और जितनी भी इंफॉर्मेशन, जितने भी वर्ड्स, जितनी भी स्पेलिंग, जितने शब्द आपके सामने गुजरे हों, प्लीज़ अच्छे से नोट्स बनाइए और उनको अच्छे से रिवाइज करिए। ये सिलसिला चलने दीजिए, लगातार चलने दीजिए, लगातार पढ़ते रहिए। हमारी तरफ से कंटेंट मिलता रहेगा। ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट है, आप लोग अपडेटेड करंट न्यूज के चक्कर में मत रहिए। हमारे जो newspaper के वीडियो हैं डियर स्टूडेंट्स, उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है कि ऐसे ही वर्ड्स, ऐसे ही सेंटेंसेस का ट्रांसलेशन है जो आपको अगर रेगुलर फॉलो करें तो इंग्लिश ऑटोमेटिक स्वतः अच्छी होती चली जाएगी। इसी उम्मीद के साथ और शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को यहीं पे समाप्त करता हूं और फिर मिलते हैं जल्दी ही। तब तक के लिए thank you, bye bye, tata, जय हिंद, जय भारत, जय ग्रामीण भारत।